आज टेक्नोलॉजी के ज़माने में हमारे देश में 260 मिलियन बच्चे हैं, यानी 26 करोड़ बच्चे हैं। हमारे देश में 15 लाख से ज़्यादा स्कूल है। हमारे देश में एक करोड़ स्कूल टीचर हैं। प्रधानमंत्री जब मुख्यमंत्री के दायित्व में थे गुजरात में, तब उन्होंने एक इनिशिएटिव लिया था, विद्या समीक्षा केंद्र।
हम्म।
उसके अर्थ है गुजरात की सभी विद्यार्थियों की 360 डिग्री डाटा उस डाटा बैंक में आ जाएगा, डाटा सेंटर में आ जाएगा।
360 डिग्री मतलब?
यानी वो कैसा, उसका हेल्थ कैसा है, उसकी पढ़ाई कैसा है, उसकी टीचर के कैसा स्वभाव है।
अच्छा, ओके, सिर्फ नंबर के नहीं है, सिर्फ क्लास में।
नहीं नहीं, उसकी पूरा एक होलिस्टिक डाटा उसके ऊपर आएगा, उसके ऊपर असेसमेंट होगा।
हाँ। हम्म।
अभी एनईपी ने रिकमेंड किया है कि उसको पैन इंडिया एक्सपेंशन करना।
हम्म।
विद्या समीक्षा केंद्र अभी अखिल भारतीय हो रहा है।
ये एडवाइजरी है या नहीं?
सब no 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 कई राज्यों ने अपने बच्चों को, मैंने गुजरात के उदाहरण दिया, उसको हमने एक ऑल इंडिया पैटर्न बनाया, लेकिन कई राज्यों ने लगभग हमारी भारत सरकार की एक स्कूल्स में एक पोर्टल है यूडाइस, उसमें से एनुअली एक बार वो अपना स्कूल की बेसिक डाटा डालते हैं।
हाँ, इम्प्लीमेंट कर। हाँ। हम्म। हम्म।
टीचर कितने हैं, कितने स्टूडेंट्स हैं, कौन सी क्लास में कितने हैं, उनकी फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर क्या है उस स्कूल में, सब रहता है।
हम्म।
लेकिन अभी आवश्यकता है और संभव भी है इसको डायनेमिक करना।
हम्म।
उस स्कूल में इलेक्ट्रिसिटी क्या है, बच्चे की नोटबुक में कैसे परफॉर्मेंस हुआ, एक स्कूल की मान लो मैथमेटिक्स की टीचर अच्छा है, उसमें असेसमेंट होती है कि मैथमेटिक्स में फलाना क्लास की एट्थ स्टैंडर्ड के बच्चे अच्छे कर रहे हैं, तो उस अगर एक डाटा पॉइंट से एक असेसमेंट बनती है तो शायद उस टीचर को हम सारे क्लास में कैसे इकट्ठा पढ़ा पाए या उस बाकी टीचरों को।
हम्म। हम्म। तो ये अपने आप ही डालते हैं वो कि क्या कोई सेंटर से जाता है टेस्ट करने के लिए?
नहीं नहीं, एक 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 एग्रीड प्रैक्टिस है, कई सालों से एग्रीड प्रैक्टिस है, उसको यूडाइस एक एग्रीड प्रैक्टिस है।
ओके।
कई राज्यों ने अपना अपने अपने डाटा मैट्रिक्स बना लिया है।
हम्म।
इसको एक ऑल इंडिया प्लेटफॉर्म पे जोड़ना एनईपी ने रिकमेंड किया है।
हम्म।
इसकी नाम होगा विद्या समीक्षा केंद्र, उसमें से असेसमेंट होगी, एग्जामिनेशन एंड असेसमेंट, उसके ऊपर एक होलिस्टिक प्रोग्रेस रिपोर्ट।
हम्म। हम्म।
ये एनईपी की एक प्रमुख रिकमेंडेशन है। हम उसी दिशा में अपनी तैयारी को कर रहे हैं।
ओके सर, पहले होता था ना कि uh, जैसे uh, एक साइंस स्ट्रीम होता था, एक आर्ट स्ट्रीम होता था, उसके बाद साइंस, आर्ट्स एंड कॉमर्स, और कई दशक तक ये तीन स्ट्रीम्स फिक्स थे कि आप टेंथ स्टैंडर्ड तक आपको डिसाइड करना होता है कि आप साइंस करना चाहते हैं, आर्ट्स करना चाहते हैं या कॉमर्स करना चाहते हैं, और उसी हिसाब से प्लस टू में होता था। क्या अब ये जो five plus three plus three plus four जो अब कर रहे हैं, क्या इसमें भी वैसे ही कंपार्टमेंटलाइज होगा या फिर जो बच्चा साइंस पढ़ना चाहता है वो कॉमर्स भी पढ़ेगा, वोकेशनल स्टडी, स्किल्स, एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ ये सब मर्ज होंगे कि नहीं? क्योंकि जो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ थे वो ऑप्शनल थे, तो जब तक आप नाइन्थ टेंथ स्टैंडर्ड में आ गए तो एक्स्ट्रा करिकुलर तो आप कोई टीचर करने ही नहीं देता था क्योंकि उसमें मार्क्स नहीं मिल रहे हैं। पेरेंट्स भी नहीं एजुकेशन में वो फोकस करते कि इसके लिए तो क्या, ये तो फालतू का काम है, आप इसमें कर रहे हो, you will not get admission. मतलब I I am telling you from my experience also, my parents सारा टाइम एक्स्ट्रा करिकुलर, सारा टाइम पड़ेगा, हाँ, एक तुम्हें एडमिशन नहीं मिलना।
पढ़ेगा कब?
और मुझे वैसे काम वगैरह तो मेरा एक्स्ट्रा करिकुलर से ही आया है, but I am just saying to you that वो बहुत वाटर टाइट कंपार्टमेंट्स होती थी। तो अब क्या होगा?
स्मिता जी, आप ही का अनुभव ही एनईपी है। आपने जो एकदम एक अपना खुद को एक केस स्टडी बनवाया ना कि जिसको मैं मेरे पेरेंट्स ने एक्स्ट्रा करिकुलर करके मेरे को करने नहीं देते थे।
<laughs> हाँ। हाँ।
आपकी स्पीकिंग कैपेसिटी, आपकी लीडरशिप कैपेसिटी, आप इसमें कैसे आए कि आप गाना गाओगे तो आएगी, आप स्पीच दोगे तो आओगे।
हाँ। हाँ। वो ऑल इंडिया रेडियो में जाके वॉइस ओवर करने के लिए इसमें क्या मिलता है तुमको फाइव रुपीज, सो <laughs> इससे क्या होगा?
एग्जैक्टली एग्जैक्टली ये जो आपकी बचपन की मोटिवेशन था, जो आपने आपकी स्वयं की इच्छा से किया, व्यवस्था नहीं थी और समाज में उसकी एक्सेप्टेंस नहीं था, उसी को अभी एनईपी ने हमने बदला है।
हाँ। हम्म। Okay.
Nothing is extra curricular now.
ओ।
सारा चीज़ों को इसीलिए एनईपी ने कहा क्लास सिक्स से आपने एक फंडामेंटल प्रश्न पूछा कि आगे कैसे देखते हो आप, उसमें करोगे क्या?
हाँ।
ये तो वर्टिकल हो गया, five plus three plus three plus four हो गया, लेकिन उसमें पढ़ाओगे क्या?
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ।
देखिए उसमें क्लास सिक्स से यानी आपकी मिडिल लेवल से मिडिल लेवल से स्किलिंग एंड वोकेशनल एक मेन स्ट्रीम एजुकेशन की पार्ट होगा।
हम्म। ओके।
आपकी रुचि को, आपकी रुचि के हिसाब से आप पढ़ना शुरू करोगे, उसमें भी एक सब्जेक्ट करके जब पढ़ोगे उसमें भी एग्जामिनेशन होगा, उसमें भी आपको मार्क मिलेगा।
हाँ। हाँ।
ये जो एक बेसिक बंधन था, एक रेस्ट्रिक्शन था, मेंटल रेस्ट्रिक्शन था, उसमें मार्क मिलेगा ही नहीं तो पढ़ना क्यों, ये इसमें से उभर जाएगा।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
चॉइस दे दिया जाएगा, इसमें कहा कि इसको वाइड किया जाएगा।
हम्म।
फिर आगे जब क्लास नाइन तक आएगा, नाइन टू ट्वेल्व के अंदर, ये चार साल में, विशेष करके नाइन एंड टेन में, ये तो जनरल स्टूडेंट्स तक सभी चीज़, सभी लोग सभी चीज़ें पढ़ेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
आगे चल के उसमें से sports भी आएगा, कल्चरल एस्पेक्ट ऑफ सोसाइटी आएगा, यानी गाना, डिबेटिंग करना, स्टोरी टेलिंग।
हम्म। हम्म। हम्म।
देखो आज के आधुनिक दिनों में ये जो आप और हम कर रहे हैं, रेडियो जॉकी, पॉडकास्टिंग, ये कितना बड़ा प्रोफेशन हो चुका है।
हाँ। हाँ। जी जी।
इसके लिए बच्चे शुरू से ही रुचि रखते हैं, वो मैथमेटिक्स भी पढ़े, वो सेमीकंडक्टर भी पढ़े और स्पीकिंग प्रैक्टिस भी करे, ये भी एक सब्जेक्ट हो सकता है उसके लिए।
हाँ। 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 हाँ।
ये सब व्यवस्था अब जब हम भी नया टेक्स्ट बुक बना रहे हैं, उस टेक्स्ट बुक में लगभग डेढ़ सौ सब्जेक्ट रहेंगे, उसकी सब सब्जेक्ट रहेंगे, माने वोकेशनल की तो अपने आप में पचास सब्जेक्ट हो जाएगा।
हम्म।